हेलो फ्रेंड तो चलिए आज गोभी के पराठे बनाते हैं। उसके लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच तेल लीजिएगा और हर टिप्स, हर ट्रिक आप ज़रूर ट्राई करिएगा, जैसे जैसे मैं बता रही हूँ वैसे वैसे। मैंने 500 ग्राम गोभी लिया था और हाँ एक बात यहाँ गैस का फ्लेम हाई रहेगा। किसी भी चीज़ के लिए पानी सुखाना हो तो गैस का फ्लेम हाई रखिए, पर हाथ मत रोकिएगा, लगातार चलाना पड़ेगा आपको। मैंने 500 ग्राम गोभी को धो के अच्छे से ले लिया था और सुखा लिया था। उसके बाद क्या कर लिया था, मैंने घीस के इसे कपड़े पे फैला दिया था। घीसने के बाद घीसने से कपड़े पे फैला दिया था। इसमें मैंने थोड़ा सा डाल दिया हल्दी, थोड़ा सा मैंने रेड चिली पाउडर और दो चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैंने जीरा पाउडर और मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाली क्योंकि ग्रीन चिली भी जाएगा इसमें। और बस इतना चीज़ डालिए और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए, थोड़ा कम ही डालिए, बाद में चेक करके और नमक डाल सकते हैं। यहाँ गैस के फ्लेम हाई रखिएगा, एकदम हाई रहे क्योंकि मुझे गोभी की पानी सुखाना है। अगर गोभी में ज़रा से भी पानी आएगा तो आपकी गोभी की पराठे फट सकती है। तो इसमें मैं थोड़ी सी टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा टेस्ट कम मैंने नमक डाला है और गैस का फ्लेम हाई अभी भी है। मैंने घीस के कपड़े पर फैला दिया था, मतलब दो चार मिनट कम से कम अच्छे से पतली फैला दीजिए। अगर टाइम हो तो आधा घंटा पंद्रह मिनट फैला दीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है तावल अच्छे कपड़े में, किचन के तावल में खींच लेगा। उसके बाद मैंने इसे ले लिया था। यहाँ पर मैंने डाला है आधा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच मैंने आमचूर पाउडर डाला और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डाला और इसे ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद बाकी सामान डालेंगे और ये बहुत टेस्टी, बहुत यमी लगती है। जो मेरे बच्चे गोभी नहीं खाते वो इसे गोभी के पराठे का एक मतलब मैंने एक्स्ट्रा ज़्यादा इसलिए बनाया था ताकि मुझे लंच भी कल सुबह देना था, इसलिए मैंने ज़्यादा बनाया था। तो ये पूरी ठंडी, मतलब पूरी ठंडी हो जो उसके बाद मैंने यहाँ धनिया पत्ता मतलब डाला है, पर धनिया पत्ता का जो डंडी होती है ना उसे मैं बारीक काट के डालूँगी। प्याज जैसे क्रंच आती है, मतलब बहुत अच्छा लगता है। उसे मत फेंकिए, धनिया के डंडी कभी मत फेंकिए। उसे काट के अच्छे से खूब धो लीजिए चार पांच पानी, फिर मैंने उसे भी ड्राई कर लिया था तब डाला था। हर चीज़ ड्राई चाहिए यहाँ। मैंने प्याज, जिंजर, गार्लिक और मिर्ची तीनों को अच्छे से बारीक चॉपर में चॉप कर हो सके तो इसका पानी हाथ से निचोड़ के लीजिए, मतलब एकदम निचोड़ के लीजिए। पर हर चीज़ को मैंने ड्राई करके और हल्का सा फैला दिया था ताकि टिश्यू पेपर पे, पे चाहे कपड़े पे अच्छे किचन टॉवल के कि पूरी एक्स्ट्रा पानी वो सोख ले और तब इसे बनाइए। देखिए पूरी ड्राई दिख रहा है आपके सामने, मेरी पूरी ड्राई है। और इसे मैं एक बाउल में रख दूँगी। उसके बाद ये आटा गूंदा मेरे पास था, देखिए मैं झूठ ना बोलूँ, मैं सुबह का आटा गूंदा हुआ है, लेकिन अगर पराठे की परफेक्ट आपको आटा लगाना है तो मेरे आलू पराठे की रेसिपी देखिए, उसमें मैं बताई हूँ परफेक्ट जो रोड पे होटल में हर जगह मिलते पराठे वही वाले आटे हैं, वही है। पर मेरे पास बचा था, मैंने इसीलिए उसी आटे से बना रही हूँ क्योंकि इतने से हम लोग को हो जाता था। चार लोग में ज़्यादा नहीं, छः पराठे हम लोग बनते हैं तो छः में चार लोग आराम से खा लेते हैं। इसे बेल लीजिए, ज़्यादा नहीं बेलना पड़ेगा, मतलब कि, कि पार्ले जी बिस्किट होता है ना, उतनी मोटे आपको बेल लीजिए और थोड़ा सा यहाँ तेल लगाइए।
यहाँ तेल लगाने के बाद ऊपर से न मतलब डालिए थोड़ी सी सूखा ड्राई पाउडर और इसे मैं रेडी करके रख लेती हो सके तो पहले ही रेडी कर लीजिए इसको अंदर की फिलिंग। और मैं एक्स्ट्रा बना लेती कि कल मुझे काम आएगा। कम से कम तीन दिन फ्रिज में आराम से रहेगा अगर आपको बनाना है तो। और सफ़र के लिए ले जाना है तो दो दिन आराम से रहता है। ये मेरी गारंटी कि दो दिन रहेगा। और इसे अच्छे से भर लीजिए। बहुत लोग बोलते हैं कि मेरे पराठे में आटे आटे आते हैं, फीलिंग कम आता है, पर मैं जैसे बता रही हूँ, जैसे दिखा रही हूँ प्लेट बना के वैसे आप बनाइए। और मैंने आलू का पराठा, पनीर के पराठा डाला है, आप ज़रूर वो तरीका देखिए और वो रेसिपी एक बार ट्राई करिए। आलू के पराठे तो बहुत बहुत मतलब यमी लगता है। उसके बाद पोटली बना लीजिए, जो एक्स्ट्रा आटे हैं वो निकाल लीजिए और जो उसमें उसे में चिपका दीजिए और हल्के हल्के आटो आटा डाल के इसे बेल लीजिए। जब तक मैं रोटी बेल रही हूँ, मेरी मोटी है डोसे की मतलब तावा, उसे मैं चढ़ा दी हूँ गैस पे और गर्म होने के लिए, पर हाई पे नहीं, मीडियम पे है, क्योंकि हाई पे तो डालते हैं पराठे जल जाते हैं, मीडियम फ्लेम पे है। इसे प्रेशर मत दीजिए, हल्के हल्के हाथों से और बेलिए। एक बार मेरी कोई भी पराठे आप ट्राई कर लीजिए, उसके बाद जो चाहे आप पराठे बनाइएगा, वही तरीका वही टिप्स, मतलब इतनी यमी होती है क्या बताने की, ये मेरा वादा है। अगर मेरी पराठे आलू के पराठे ट्राई करेगा, अगर सबसे अलग हट के टेस्टी नहीं लगे तो आप कमेंट करें, मैं चैनल बंद मतलब मैं अपना चैनल बंद कर दूँगी अगर वो टेस्टी ना बना तो, जैसे जैसे मैंने बताया है। मैंने एक बना दिया, मैंने सोचा चलिए आपको एक और बताती हूँ। तो देखिए फिर एक मैंने रोटी बेल लिया, पार्ले जी इतना मोटा आप बना लीजिए, तब उसके बाद फिलिंग भरिए, क्योंकि बेलने के बाद वो पतली हो जाती है। मैंने आलू पराठे में आपको सिखाया है आटा गूंदना, वो ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आपको कभी कल बनाना। लेकिन मैंने देखिए, मैं हकीकत बताती हूँ, मैं इस आटे में जवार और थोड़ी सी मैंने डाला जवार के आटे, थोड़ी सी नाचली के आटे और थोड़ी सी बेसन और थोड़ा सा आटा, क्योंकि ठंडी में बच्चों को थोड़ा मिक्स करके मैं देती हूँ तो सबसे अच्छा, चाहे हम लोग सब खाते हैं तो मैं मिक्स आटा ही बनाती हूँ, तो ये मिक्स वाला है। पर इसी तरीके से वो भी बनेगा, पर उसमें थोड़ी मैदा है, आटा है और ये हेल्दी है, पूरी परफेक्ट। अब इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने पूरा इसे भी बेल लेती, फिर बेल के दिखाती हूँ। एक पराठे मेरे ज़रूर ट्राई करिएगा, मैं आपसे बोलती हूँ कि मतलब कि इतनी अच्छी अच्छी मेरी रेसिपी होती है, आप ज़रूर ट्राई करिए। मैं खुद क्लास देती थी तो पहली बार मेरे स्टूडेंट ने बनाया था, मेरे से पूछा कमेंट के भाभी मुझे सीखना है, तो मैंने आलू पराठा तुरंत डाला था उसके लिए बना के। और देखिए तावा गर्म हो गया, मीडियम गर्म, हाई नहीं। उसके बाद थोड़ा सा हल्का बस पलट देंगे। तो मैंने उसे बना के दिया था तो उसका हस्बैंड खुद बोले थे, देखिए ऊपर से थोड़ा सा दूसरी तरफ हो जाए गोल्डन कलर तब डालिए, कि तुझे तो आलू पराठे बनाने नहीं आते थे, तू कहाँ से सीख ली? हाँ तो सीख ली ना, मेरी दीदी सिखाई तो मैंने सीख लिया। मैंने बोला ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, कभी भी पराठे बनाऊँ तो घर का देसी घी और तेल दोनों मिक्स लेती हूँ, क्योंकि देखिए घी पूरा डालेंगे तो पूरी घी घी की टेस्ट आएगा और बहुत धुएँ उठते हैं, जलते हैं, इसलिए घी और तेल दोनों मिक्स में डालती हूँ। और हल्के हल्के हाथों से हल्का वाला चम्मच लीजिए, भारी वाला चम्मच मत लीजिए, हल्के हल्के हाथों से इसे सेकिए।
और कल भी मेरे बच्चे खाए थे और आज ही खा के गए, लंच लेके नहीं गई ये वाला, पर मैंने बोला खा के जाओ, लंच लेके तो दूसरी पनीर की सब्ज़ी रोटी ले गए थे। और ये देखिए, इसे भी हल्के हल्के हाथों से चारों तरफ़ धीरे धीरे सेकिए और ये पराठे बना के रेडी करिए। मेरे चैनल पे आलू पराठे, पनीर पराठे, ये गोभी के पराठे और मैं एक दो दिन में ज़रूर तिल पराठे लाऊँगी। तिल की रोटी बहुत यमी, बहुत टेस्टी लगती है। बहुत लोग तिल की रोटी खाते हैं, आप खाइएगा और ट्राई करिएगा। पर मैंने तो कल इसके साथ प्याज टमाटर की चटनी बनाई थी और सेवैया बनाई थी। सेवैया मैंने बनाया था, मुझे सेवैया बहुत पसंद है इसलिए मैंने बनाया था। इस पर मैंने बनाया था सेवैया और चटनी और ये आलू गोभी की पराठे। तो ये मैं हो रहा हो गया। इसके बाद मैं एक और बना के आपको दिखाती हूँ वैसे ही सेम। और इससे ना मतलब बहुत यमी, बहुत टेस्टी लगते हैं। धीरे से आपको डालना, क्योंकि एक्स्ट्रा जो तेल होता है तावे पे होता है, तो धीरे से पराठे डालिए और फिर बनाइए। और हाँ, पूरी पराठे बनाने समय शुरू से लेके आखिरी तक हाँ बड़ी वाली गैस के बर्नर होते हैं ना, उस पर मैं बनाती हूँ पराठे, पर हाई फ्लेम नहीं रहेगा, मीडियम और लो के बीच रहेगी। कभी भी पराठे लो रखेंगे तो तेल ज़्यादा खींचेगा, हाई रखेंगे तो जल जाएगा वो। इसलिए मीडियम और लो के बीच में गैस की फ्लेम रखती हूँ। पराठे धीरे धीरे लगते हैं, टाइम लगती है, पर इस तरीके से बनाइए, बहुत यमी, बहुत टेस्टी लगती है। मेरी मानिए ट्राई ज़रूर करिएगा। और ये मेरा मोटा तावा है, जब ताया तावा नया हो उससे पराठे बहुत बनाइए, हेवी तावा लाइए, बहुत से पराठे बने, धीरे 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 घिस जाती है और इतनी चिकनी हो जाती है कि मतलब नॉन स्टिक फेल हो जाता है। <laughs> यही मेरा वही तावा है, इस पर मैं डोसा इसी पे बनाती हूँ, पराठे भी इसी पे बनाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, मेरी पराठे बन के रेडी हो गए। और ट्राई करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि हाँ दीदी ये पराठे कैसे बने थे। मेरी मानिए ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको और थोड़ी सी टेस्ट चाहिए तो इसमें थोड़ी सी गरम मसाला डाल दीजिएगा। तो ये हो गई हमारी बन के रेडी फटाफट आलू गोभी की पराठे। तो चटपट। तो चलिए फ्रेंड, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ।